इसी साइकल के आगे स्कूटर बाइक भी फेल, पैडल से बैटरी चार्ज होगी, हैंडल घुमाने पर इंडिकेटर आटो आउन होंगे रेवोल्ट ने इलेक्ट्रिक साइकल के लिए नया ब्रांड ई-X-Sight लॉंच किया है ये ब्रांड लोगों के लिए न्यू टेक फोकस्ट इलेक्ट्रिक साइकल तयार करेगा इस ब्रांड ने पहला फ्लैक्शिप मॉडल एक्स वन है, इलेक्ट्रिक टू वीलर और फोर वीलर ही फ्यूचर है देश और दुनिया की कई कमपनिया अपने ई-वी मॉडल को लॉंच कर चुके हैं वहीं कई कमपनिया इन पर काम कर रही है स्पेन की कमपनी रेवोल्ट बाइक भी अपने ऐसे ही टू वीलर तयार करती है कहने को तो ये इलेक्ट्रिक साइकल बनाती है लेकिन इन्हें देखकर आप अच्छी अच्छी मोटर साइकल भूल जाएंगे जी हाँ रेवोल्ट ने इलेक्ट्रिक साइकल के लिए नया ब्रांड ई-X-Sight लॉंच किया है ये ब्रांड लोगों के लिए न्यू टेक फोकस्ट इलेक्ट्रिक साइकल तयार करेगा एप से इस साइकल के कई फीचर्स काम करेंगे इ-X-Sight लाइन अप की X1 एक फुल साइज इलेक्ट्रिक साइकल है ये अपने डिजाइन और फ्रेम से फैमिली की दूसरी इलेक्ट्रिक साइकल के जैसी ही नजर आती है इसमें हेवी ट्यूब के साथ एक वायरलेस फोन चार्जर डॉक दिया है इस डॉक की मदद से राइडर के लिए एक डिस्प्ले तयार हो जाता है फोन को साइकल से कनेक्ट करने के बाद साइकल के सेंसर को इस्तिमाल कर सकते हैं इसके लिए EIVA 2.0 नाम का एप तयार किया गया है एस से फोन को कनेक्ट करने के बाद इस इलेक्ट्रिक साइकल के कई फीचर्स को ओपरेट कर पाएंगे कुल मिला कर ये एप इस साइकल के लिए गेम चेंजर साबित हो सकता है पैडल से स्पीड बढ़ेगी, ब्रेक भी लगा पाएंगे X1 में यूनिक पैडल रिजनरेटिव ब्रेकिंग भी है पैडल की मदद से साइकल की कैपेबिलिटी को बढ़ा जा सकता है वहीं इसकी मोटर को रिवर्स में भी घुमा सकते हैं ये राइडर को तेजी से आगे बढ़ने के लिए पैडलिंग की पमिशन देता है वहीं साइकल को धीमा करने के लिए पैडल को पीछे की तरफ घुमा कर ब्रेक लगा सकते हैं EIV A2.0 एप इस फक्षन को और आप्तमाइज करता है क्योंकि X1 को एक मानक रियर वील स्टैंट पर घर के अंदर लगाया जा सकता है और इसे एक निश्च ट्रेनर के रूप में उप्योग किया जा सकता है इस फंक्षन का उप्योग बैटरी को चार्ज करने के लिए किया जाता है यानि पैडल की मदद से ही बैटरी चार्ज हो जाएगी हैंडल के टन होते ही इंडिकेटर जल उठेंगे इस इलेक्ट्रिक साइकल में फ्रंट हे ट्यूब पर एक LED हेडलाइट और रियर ड्रॉप आउट में टेल लाइट मिलती है हैंडल के दोनों सिरों पर टन इंडिकेटर भी दिये हैं जो साइकल के टन होते समय आटोमेटिक एक्टिव हो जाते हैं इसके अलावा X1 में पीछे के पहिये पर एक बड़ी मोटर लगाई गई है क्योंकि कमपणी ने देखा कि डाइमेटर जितना बड़ा होगा मोटर उतनी साइलेट रहेगी इस साल के आखिर तक लॉंच होगी X1 को कमपणी इस साल के आखिर तक लॉंच कर सकती है अभी कमपणी इसके दो प्रोड़क्शन मॉडल्स XS और X-XS लॉंच कर चुकी है ये दोनों फोल्डेबल मॉडल हैं जिन में X1 के जैसी टेकनोलोजी का इस्तेमाल किया गया है XS Sports 20 इंच वील की कीमत 1800 यूरो करीब 1.47 लाख रुपे है वहीं XS Sports 16 इंच वील की कीमत 1700 यूरो करीब 1.39 लाख रुपे है इसी साइकल रेवाल्ट एलेक्ट्रिक साइकल X1 के बारे में आपका क्या ओपिनियन है कॉमेंट करे ऐसी ही जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आपको मिल जाए हर वीडियो की नोटिफिकेशन ऐसी ही महत्वपूर्ण खबरे आप तक पोचते रहेंगे आने वाले बाइक या कार के विवरन जानकारी पाने के लिए वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको मिल जाए हर वीडियो की नोटिफिकेशन